नमस्कार विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर अशोक कुमार आपका आज के इस वीडियो लेक्चर आधुनिक ग्रंथालय स्वचालित में हार्दिक स्वागत करता हूँ। पिछले वीडियो में हमने आधुनिक ग्रंथालयों के बारे में जाना, आज हम स्वचालित ग्रंथालयों के बारे में चर्चा करेंगे। इस चर्चा के विषय के उद्देश्य हैं ग्रंथालय स्वचालन को समझना, ग्रंथालय स्वचालन के मुख्य कारण और उद्देश्यों को जानना, ग्रंथालय स्वचालन के अनुप्रयोग के क्षेत्र जहां हम ग्रंथालय स्वचालन को इस्तेमाल कर सकते हैं। अतः ग्रंथालय स्वचालन का मुख्य रूप से अधिग्रहण, प्रसूचीकरण, कैटलॉगिंग, परिचालन, सर्कुलेशन, पत्रिका नियंत्रण और प्रतिवेदन जैसे उप अनुभागों में इस्तेमाल स्वचालित ग्रंथालय की मुख्य विशेषताओं के बारे में इस लेक्चर में चर्चा करेंगे। आइए ग्रंथालय स्वचालन को समझें। ग्रंथालय स्वचालन से तात्पर्य है ग्रंथालय की परंपरागत गतिविधियों जैसे अधिग्रहण, प्रसूचीकरण, परिचालन, सर्कुलेशन, सीरियल नियंत्रण आदि का मशीनीकरण करना। दूसरे शब्दों में ग्रंथालय स्वचालन का अर्थ है कंप्यूटर और अन्य प्रौद्योगिकियों का उपयोग करके ग्रंथालयों के कार्यों में मानव का कम से कम हस्तक्षेप करना या मानव शक्ति का कम से कम उपयोग करना। अतः हम ग्रंथालय स्वचालन को इस प्रकार परिभाषित कर सकते हैं। ग्रंथालय की परंपरागत नित्य प्रतिदिन की संक्रियाओं जैसे अधिग्रहण, प्रसूचीकरण, परिचालन, सीरियल नियंत्रण में कंप्यूटर का अनुप्रयोग करना, अर्थात जो लाइब्रेरी के हाउसकीपिंग कार्य हैं उनका मशीनीकरण करना। आइए ग्रंथालय स्वचालन के मुख्य कारणों को समझें। ग्रंथालय स्वचालन ग्रंथालय की परिचालन दक्षता में अभूतपूर्व रूप से वृद्धि करता है। सेवाओं की बढ़ती मांग का सामना करने में ग्रंथालय स्वचालन एक उपयोगी प्रणाली है। सेवाओं की गुणवत्ता में सुधार करना, नई सेवाएँ प्रदान करना जो इसके बिना संभव नहीं हो सकती, सूचनाओं, उत्पादों और सेवाओं के प्रबंधन में सुधार, उपयोक्ताओं को सूचना, उत्पादों और सेवाओं का व्यापक उपयोग करने की सुविधा प्रदान कराना, सूचना के उत्पादों और सेवाओं के व्यापक प्रसार की सुविधाएँ प्रदान कराना, संसाधनों, ग्रंथालय नेटवर्क में साझेदारी करना और अन्य ग्रंथालयों व्यावसायिकों में परस्पर सरलता से संप्रेषण की सुविधा उपलब्ध कराना। ग्रंथालय स्वचालन के मुख्य कारण हैं ग्रंथालय की परिचालन दक्षता में वृद्धि करना, सेवाओं की बढ़ती मांग का सामना करने के लिए एक ऐसी प्रणाली बनाना जो अत्यधिक यूज़र्स की मांग को वहन कर सके। अतः स्वचालन के द्वारा ग्रंथालयों की सेवाओं की गुणवत्ता में भी सुधार लाना, नई सेवाएँ प्रदान करना जैसे virtual reference services, e resource को एक्सेस देना जो इसके बिना संभव नहीं हो सकती हैं, सूचनाओं, उत्पादों और सेवाओं के प्रबंधन में सुधार करना, उपयोक्ताओं को सूचना, उत्पादों और सेवाओं का व्यापक उपयोग करने की सुविधाएँ प्रदान कराना, सूचनाओं के उत्पादों और सेवाओं के व्यापक प्रसार की सुविधाएँ प्रदान कराना, संसाधनों ग्रंथालय नेटवर्क में साझेदारी करना, ग्रंथालय स्वचालन संसाधनों की नेटवर्किंग और ग्रंथालयों की नेटवर्किंग में एक महत्वपूर्ण प्रणाली है जिसके द्वारा आप अन्य ग्रंथालयों के साथ नेटवर्क कर सकते हैं और अपने जो संसाधन हैं उनका साझीकरण कर सकते हैं। अन्य ग्रंथालयों और व्यावसायिकों में परस्पर सरलता से संप्रेक्षण की सुविधा उपलब्ध कराना ग्रंथालय स्वचालन का एक प्रमुख कारण है। ग्रंथालय स्वचालन के मुख्य कारण। ग्रंथालय को स्वचालित करने से पूर्व उपरोक्त कारणों की जांच करके अपनी प्राथमिकताओं के अनुसार कार्यों का संपन्न करना चाहिए। रणनीति के रूप में कार्यों की प्राथमिकताओं को उपयोक्ताओं के समुदाय, प्रबंधन और ग्रंथालय कर्मचारियों से परामर्श करके ही तैयार किया जाना चाहिए। इससे इस प्रक्रिया को लागू करने में सबसे ज़्यादा सहयोग प्राप्त होता है, क्योंकि ग्रंथालय स्वचालन में कर्मचारियों द्वारा एक महत्वपूर्ण रोल निभाया जाता है। यहाँ पर यह भी महत्वपूर्ण है कि हमें ग्रंथालय स्वचालन को प्रभावित करने वाले घटकों को ध्यान में रखना चाहिए, जैसे कि तकनीक, ट्रेनिंग की आवश्यकता, ग्रंथालय के विभिन्न प्रकार के संसाधन तथा बजट इत्यादि इत्यादि। यद्यपि ग्रंथालय स्वचालन में कंप्यूटर अहम भूमिका निभाते हैं, परंतु दूरसंचार और रेप्रोग्राफिक प्रौद्योगिकी भी उतना ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, क्योंकि यह सब भी ग्रंथालय स्वचालन में मदद प्रदान करते हैं। आइए ग्रंथालय स्वचालन के अनुप्रयोग के क्षेत्रों को समझें। ग्रंथालय स्वचालन की आधारभूत गतिविधियां बिना ग्रंथालय के आकार और प्रकार को ध्यान में रखते हुए निम्नलिखित हैं। अधिग्रहण, प्रसूचीकरण जिसे हम कैटलॉग भी बोलते हैं, देय अदेय या सामान्य बोलचाल की भाषा में परिचालन, सीरियल, पत्र पत्रिका पर नियंत्रण, प्रतिवेदन अतः उपरोक्त गतिविधियां आपस में एक दूसरे से जुड़ी हैं और अनुक्रम में निष्पादित करने से ग्रंथालय की सेवाओं को बेहतर बनाया जा सकता है। ग्रंथालय स्वचालन के उपयोग के क्षेत्र। हस्तचलित पारंपरिक ग्रंथालय के कार्य जैसे अधिग्रहण, तकनीकी प्रक्रिया, सर्कुलेशन, सीरियल नियंत्रण, देय आदेय और संदर्भ सेवाएं काफ़ी समय लेती हैं। हालांकि ये सभी गतिविधियां ग्रंथालय के कार्य करने के लिए अनिवार्य हैं। हस्तचलित कार्य में विभिन्न गतिविधियों की पुनरावृत्ति हो जाती है। इस प्रकार स्वचालन का उद्देश्य इन गतिविधियों को एकीकृत करके कार्य की पुनरावृत्ति को कम करना होता है।
अतः ग्रंथालय स्वचालन की आधारभूत गतिविधियों, उनके आकार व प्रकार को ध्यान में रखते हुए निम्नलिखित क्षेत्रों में ग्रंथालय स्वचालन का अनुप्रयोग किया जा सकता है। पहला, अधिग्रहण। दूसरा, प्रसूचीकरण या कैटलॉगिंग। तीसरा, देय आदेय या परिचालन। चौथा, सीरियल पत्र पत्रिका पर नियंत्रण। अतः पांचवा, प्रतिवेदन। ग्रंथालय स्वचालन के लिए हमें एकीकृत ग्रंथालय प्रबंधन सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है। एकीकृत ग्रंथालय सॉफ्टवेयर पैकेज के रूप में उपलब्ध होते हैं, जो ग्रंथालय स्वचालन में प्रयोग किए जा सकते हैं। आईएलएमएस पैकेज ग्रंथालयों को सभी गतिविधियों एवं दिन प्रतिदिन के कार्यों को एकीकृत करता है। कोहा इसी प्रकार का एक एकीकृत ग्रंथालय प्रबंधन सॉफ्टवेयर है, जो पुस्तकालय स्वचालन में प्रयोग किया जाता है। आइए ग्रंथालय स्वचालन के मुख्य उद्देश्यों को समझें। पहला, सेवाओं व कार्यों का निष्पादन। दूसरा, उत्पादकता यानी कि आउटपुट के स्तर में सुधार और गुणवत्ता में सुधार लाना। अतः तीसरा, उन सेवाओं की पूर्ति करना जो हस्तचलित प्रक्रिया द्वारा संभव नहीं हो सकती हैं, जैसे संसाधनों में साझेदारी और केवल इलेक्ट्रॉनिक रूप में उपलब्ध सूचनाएँ, उदाहरण के स्वरूप सीडी रोम, इंटरनेट संसाधन, डेटाबेस इत्यादि। इस प्रकार ग्रंथालय स्वचालन के मुख्य उद्देश्य हैं सेवाओं व कार्यों का निष्पादन करना, आउटपुट के स्तर और गुणवत्ता में सुधार लाना और उन आवश्यकताओं की पूर्ति करना जो हस्तचलित ग्रंथालय में संभव नहीं है, जैसे संसाधनों की साझेदारी करना और केवल इलेक्ट्रॉनिक रूप में उपलब्ध सूचनाओं को पाठकों को उपलब्ध कराना, जैसे सीडी रोम, इंटरनेट और डेटाबेसेस इत्यादि। आइए ग्रंथालय स्वचालन का अधिग्रहण अनुभाग पर प्रभाव समझें। पाठ्य सामग्री, पुस्तकें, पत्र, पत्रिका इत्यादि प्राप्त करना। अन्य पाठ्य सामग्री, समाचार पत्र, डेटाबेस, ई पुस्तकें, इलेक्ट्रॉनिक सामग्री, नक्शे, चार्ट इत्यादि अर्जित करना। विशाल मात्रा में आंकड़े, असंख्य फाइलें, अभिलेख आदि का रखरखाव। प्रतिदिन के थकाऊ और पुनरावृत्ति वाले कार्य, कंप्यूटर का नित्य प्रतिदिन के कार्यों में उपयोग। पुस्तकालय स्वचालन का अधिग्रहण अनुभाग में प्रभाव। ग्रंथालय के अधिग्रहण प्रभाग में हम पाठ्य सामग्री, पुस्तकें, इलेक्ट्रॉनिक सामग्री, नक्शे, चार्ट इत्यादि प्राप्त करते हैं। इन पाठ्य सामग्रियों जिसमें शामिल हैं पत्र पत्रिकाएँ, समाचार पत्र, डेटाबेस, ई पुस्तकें आदि पत्र पत्रिका विभाग, सीरियल प्रभाग द्वारा अर्जित की जाती हैं।
हस्तचलित अधिग्रहण प्रणाली में विशाल मात्रा में आंकड़ों, असंख्य फाइलों, अभिलेखों आदि का रखरखाव शामिल होता है, जिसमें दिन प्रतिदिन के थकाऊ और पुनरावृत्ति वाले कार्य होते हैं। कंप्यूटर के द्वारा इन नित्य प्रतिदिन के कार्यों को शीघ्र व सटीकता के साथ पूरा किया जा सकता है। आइए अधिग्रहण प्रभाग के प्रमुख कार्यों को समझें। प्रलेखों का चयन, प्रलेखों के क्रय आदेश बनाना, प्रलेखों के क्रय आदेश जारी करना, प्रलेखों के आदेशों को रद्द व उनका दावा करना, बिलों की प्राप्ति एवं उसका प्रक्रियाकरण करना, खरीद क्रय में विस्तार, उपहार की जानकारी, ग्रंथालय संबंधी वित्तीय अनुदानों को व्यवस्थित करना, निधि आवंटन एवं उसके समायोजन की ट्रैकिंग करना, अतः आवंटित निधि से खर्च, जिसमें शामिल है नकद शेष, विशिष्ट लेन देन, वित्तीय सूचनाओं का अगतिकरण। अतः अधिग्रहण विभाग के प्रमुख कार्य हैं प्रलेखों का चयन करना, चयनित प्रलेखों के आदेश तैयार करना तथा उन प्रलेखों के क्रय आदेश बनाना, प्रलेखों के आदेशों को रद्द एवं प्राप्त न होने वाले प्रलेखों का दावा करना, बिलों की प्राप्ति एवं उनका प्रक्रियाकरण करना यानी कि प्रोसेसिंग करना, खरीद व क्रय में विस्तार, उपहार की जानकारी की ट्रैकिंग करना, ग्रंथालय में समस्त वित्तीय अनुदानों को व्यवस्थित करना, निधि आवंटन और उसके समायोजन की ट्रैकिंग करना एवं आवंटित निधि से किए गए खर्च का लेखा जोखा रखना, नकद शेष विशिष्ट लेन देनों के अभिलेखों द्वारा वित्तीय सूचनाओं का अगतिकरण अगतिकरण करके अगतन के खर्चों की ट्रैकिंग करना, यह सब अधिग्रहण विभाग के कुछ प्रमुख कार्य हैं जो हम ग्रंथालय स्वचालन के द्वारा आसानी से कर सकते हैं। क्योंकि एक परंपरागत पुस्तकालय में यह कार्य बहुत ज़्यादा टाइम लेते हैं, समय लेते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत के कार्य होते हैं, जिनको हम लाइब्रेरी ऑटोमेशन यानी कि स्वचालन के द्वारा आसानी से कर सकते हैं। आइए कंप्यूटरीकृत प्रणाली में अधिग्रहण को समझें। कंप्यूटरीकृत प्रणाली में प्रलेखों के बिब्लियोग्राफिक डेटा संबंधी विवरणों की प्रविष्टि करना, तत्पश्चात प्रसूचीकरण मॉड्यूल में आयात करके प्रसूचीकरण विवरण बनाना और सामान्य हस्तचलित प्रणाली में सभी गतिविधियों के लिए बार-बार विवरण तैयार करने पड़ते हैं। उक्त कार्यों को हस्तचलित प्रणाली की तुलना में कंप्यूटरीकृत प्रणाली द्वारा शीघ्रता एवं निपुणता से कर सकते हैं। अतः कंप्यूटरीकृत प्रणाली में प्रलेखों के बिब्लियोग्राफिक डेटा संबंधी विवरणों को एक बार प्रविष्टि के उपरांत इनका उपयोग दिन प्रतिदिन गतिविधियों में जैसे पुनः जांच, क्रय आदेश, प्राप्ति, अधिग्रहण करने में और इनके विवरणों का प्रसूचीकरण मॉड्यूल में आयात करके प्रसूचीकरण विवरणी बनाना है।
इस प्रणाली से वांग्मय बिब्लियोग्राफिक विवरणों को एक ही बार में मॉड्यूल में डाला जा सकता है, जबकि सामान्य हस्तचलित प्रणाली में सभी गतिविधियों के लिए आपको बार-बार विवरण तैयार करने पड़ते हैं। उपरोक्त सभी कार्यों को हस्तचलित प्रणाली की तुलना में कंप्यूटरीकृत प्रणाली द्वारा अधिक शीघ्रता एवं निपुणता से पूरा किया जा सकता है। आइए ग्रंथालय स्वचालन का प्रसूचीकरण यानी कि कैटलॉगिंग अनुभाग पर प्रभाव को समझें। प्रसूचीकरण प्रभाग में प्रलेखों का वर्गीकरण एवं प्रसूचीकरण तैयार किया जाता है, जिसमें सेवाओं की गुणवत्ता पर स्वचालन का अत्यधिक प्रभाव पड़ता है और व्यावसायिकों का मूल्यवान समय दैनिक कार्यों में व्यतीत होने के कारण एवं थका देने वाली पुनरावृत्ति की प्रक्रियाएँ एक ही बार में प्रासंगिक आंकड़ों को तैयार करना व उपलब्ध अन्य कार्यों हेतु कराना है। तत्पश्चात अभिलेखों के विवरणों को ग्रंथालयों में ही पुनः प्राप्त करना, कंप्यूटर द्वारा निपुणता से जांच, सामग्रियों की खोज, उपयोक्ताओं को आसान अधिगम उपलब्ध कराना, कंप्यूटरीकृत के द्वारा नए आगमन की सूची, सूची पत्रक मुद्रित करना एवं वांग्मय बिब्लियोग्राफी आदि तैयार करना है। आइए प्रसूचीकरण यानी कि कैटलॉगिंग प्रभाग के ऊपर ग्रंथालय स्वचालन के प्रभाव को समझें। ग्रंथालय में ग्रंथ प्राप्ति के बाद उसे अधिग्रहण संख्या दी जाती है तथा उसके बाद उसका वर्गीकरण यानी कि क्लासिफिकेशन और प्रसूचीकरण यानी कि कैटलॉगिंग करके तैयार किया जाता है। प्रसूचीकरण ग्रंथालय के संग्रहों की खिड़कियां यानी कि झरोखे के समान होती हैं, जिससे स्वचालन का प्रभाव उनकी सेवाओं की गुणवत्ता पर लंबे समय तक पड़ता है। हस्तचलित वातावरण में व्यावसायिकों का सबसे ज़्यादा मूल्यवान समय सूची पत्रक तैयार करने, उन्हें छांटने और उन्हें पंक्तिबद्ध करने में ही खर्च होता है। पुनरावृत्तियों वाली प्रविष्टियों की जांच की प्रक्रिया थकाने व समय नष्ट करने वाली होती है। स्वचालित प्रणाली में एक बार प्रासंगिक आंकड़ों को तैयार करके कंप्यूटर में उपलब्ध करा दिया जाता है, जिससे मानक प्रारूप में प्रसूची तैयार की जा सकती है। इसके पश्चात इन अभिलेखों के विवरणों को ग्रंथालय नेटवर्क द्वारा ग्रंथालय में ही उत्पन्न करके उपयोक्ताओं के विभिन्न प्रकार से अधिगमों को बहुत जल्द व कुशलता द्वारा पूरा किया जा सकता है। पुनरावृत्ति की जांच कंप्यूटर द्वारा निपुणता से की जा सकती है और ग्रंथालय सामग्रियों तक खोज विभिन्न तरह की अभिगमों द्वारा उपयोक्ताओं को आसानी से प्राप्त हो जाती है। कंप्यूटरीकृत प्रसूची के द्वारा नए आगमन की सूची, सूची पत्रक मुद्रित करना तथा वांग्मय बिब्लियोग्राफी को तैयार किया जा सकता है। इसी प्रकार प्रसूचीकरण का एक अन्य स्वरूप है ऑनलाइन सार्वजनिक अभिगम सूची, जिसे हम OPAC online public access catalogue कहते हैं। एक I L S I L M S का उपयोग करके इलेक्ट्रॉनिक प्रसूची को online public access catalogue OPAC कहते हैं। स्वचालित एकीकृत प्रबंधन ग्रंथालय प्रणाली में परस्पर खोज का मॉडल है। ओपेक एक बहुगतिशील, अत्यंत लचीला, सरल और किफ़ायती होता है। उपयोक्ताओं के लगभग सभी संभावित उपागमों को पूरा करने में सक्षम है। इसकी खोज करने की क्षमता अति तीव्र एवं सटीक है। पूर्व के ओपेक, जो कि स्टैंड अलोन एकमात्र ऑनलाइन प्रसूची में विकसित हुए थे, जिसमें उपयोक्ता ग्रंथालय में उपलब्ध सामग्रियों को केवल ग्रंथालय के कंप्यूटरों से खोज कर सकते थे। इंटरनेट के आगमन से अधिकांश ग्रंथालयों के ओपेक इंटरनेट पर उपलब्ध हैं, जिन्हें चौबीसों घंटे सातों दिन के आधार पर एक्सेस किया जा सकता है। उपयोक्ता ओपेक के माध्यम से दूरस्थ खोज कर सकते हैं। खोज की सुविधा के माध्यम से उपयोक्ता को प्रत्येक सामग्री की स्थिति की जानकारी सटीक रूप से प्राप्त होती है। ऑनलाइन सार्वजनिक अभिगम सूची यानी कि ओपेक। ओपेक को हम सामान्य बोलचाल की भाषा में ऑनलाइन पब्लिक एक्सेस कैटलॉग भी कहते हैं। एक I L M S यानी कि इंटीग्रेटेड लाइब्रेरी मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर के द्वारा उपयोग करके हम प्रसूचीकरण की गतिविधियों को इलेक्ट्रॉनिक प्रसूची में परिवर्तित कर सकते हैं और उपयोक्ता के लिए प्रसूची तक अभिगम उपलब्ध कराते हैं, जो केवल खोज एवं प्रदर्शन तक सीमित होती है, उसे हम ऑनलाइन पब्लिक एक्सेस कैटलॉग के नाम से जानते हैं। ऑनलाइन पब्लिक एक्सेस कैटलॉग अन्य शब्दों में कहें तो ओपेक एक स्वचालित एकीकृत ग्रंथालय प्रणाली में परस्पर खोज का मॉड्यूल है। ओपेक बहुत गतिशील, एक अर्थ में अत्यंत लचीला, सरल, किफ़ायती और उपयोक्ताओं के लिए लगभग सभी संभावित उपागमों को पूरा करने में सक्षम है। इसकी खोज करने की क्षमता अति तीव्र एवं सटीक होती है। पहले के ओपेक स्टैंड अलोन एकमात्र ऑनलाइन प्रसूची से विकसित हुए थे, जिसमें उपयोक्ता ग्रंथालय में उपलब्ध सामग्रियों को ग्रंथालय के कंप्यूटर टर्मिनल से ही खोज कर सकते थे। इंटरनेट के आगमन से अधिकांश ग्रंथालयों का ओपेक अब इंटरनेट पर उपलब्ध है, जो सभी उपयोक्ताओं के लिए चौबीसों घंटे सातों दिन के आधार पर काम करता है।
उपयोक्ता ओपेक के माध्यम से दूरस्थ खोज कर सकते हैं और ऑनलाइन जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं। खोज की सुविधा के माध्यम से उपयोक्ताओं को प्रत्येक सामग्री के परिचालन की सूचनाएँ, जिसमें प्रत्येक शीर्षक की स्थिति आदि सटीक रूप से प्राप्त होती है। प्रसूचीकरण कैटलॉगिंग वेब ओपेक के बारे में जानते हैं। ऑनलाइन सूची को वेब के साथ जोड़ें, इसे हम वेब ओपेक कहते हैं। जब हम अपने ऑनलाइन कैटलॉग को, जब हम अपने लाइब्रेरी के कैटलॉग को ऑनलाइन सूची से जोड़ देते हैं, जो कि हम वेब के द्वारा कर सकते हैं, उसे हम वेब ओपेक कहते हैं। वेब ओपेक एक प्रकार का ओपेक है जो वेब पर उपलब्ध कराया जाता है, जो इंटरनेट के द्वारा उपलब्ध कराया जाता है। इंटरनेट की सहायता से कोई भी उपयोक्ता कहीं से भी इसका अभिगम कर सकता है। खोज और ब्राउजिंग में वेब ओपेक और ओपेक समान ही है, परंतु इनमें कुछ अंतर है जो कि इस प्रकार हैं। पहला, वेब ओपेक इंटरनेट के माध्यम से खोजा जा सकता है। दूसरा, ओपेक केवल संस्था के ग्रंथालय के परिसर में लोकल एरिया नेटवर्क द्वारा खोजा सकता है। अतः हम ये कह सकते हैं दोनों में एक महत्वपूर्ण अंतर है कि वेब ओपेक वेब के द्वारा उपलब्ध होता है और ओपेक लोकल एरिया नेटवर्क के द्वारा उपलब्ध होता है। अतः सरल शब्दों में कहें तो ओपेक दुनिया के किसी भी कोने में वेब ओपेक के माध्यम से ग्रंथालय की खोज कर सकते हैं। उदाहरण के लिए आप NIOS की ग्रंथालय की प्रसूची की सूचनाएँ उनके वेब लिंक द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। वर्तमान स्क्रीनशॉट ग्रंथालय स्वचालन प्रसूचीकरण वेब ओपेक का एक उदाहरण है जो कि NIOS के ओपन स्कूल द्वारा बनाया गया है और यह 24 इंटू सेवन यानी कि 24 घंटे सातों दिन वेब के द्वारा अपने यूज़र्स के लिए उपलब्ध है। आइए ग्रंथालय स्वचालन का परिचालन अनुभाग पर प्रभाव समझें। एक परिचालन अनुभाग के मुख्य कार्य इस प्रकार हैं। प्रलेखों का निर्गम करना, चार्जिंग करना यानी कि प्रलेखों को इशू करना, प्रलेखों की वापसी, डिस्चार्जिंग करना यानी कि रिटर्न प्राप्त करना, पुनः प्राप्ति करना, प्रलेखों का नवीनीकरण करना, प्रलेखों की ऋण अवधि पता करना, कार्यक्रमों का पराक्रम प्रोसेसिंग करना, प्रलेखों पर नियंत्रण करना, उपयोक्ताओं को सूचना संदेश देना, ऑनलाइन एवं ऑफलाइन प्रसंस्करण के लिए देय, अदेय, अभिलेख युक्तियाँ डिवाइस करना, स्टॉक सूची का नियंत्रण करना। परिचालन यानी सर्कुलेशन अनुभाग में उपयोक्ता और कर्मचारियों के बीच सीधा संपर्क होता है, क्योंकि इसी विभाग द्वारा अपने उपयोक्ताओं को प्रलेखों का देय अदेय सर्कुलेशन किया जाता है। इसलिए कुशल और त्वरित सेवाओं की आवश्यकता होती है। परिचालन अनुभाग के कुछ मुख्य कार्य हैं।
प्रलेखों का निर्गम कार्य करना, उपयोक्ताओं द्वारा प्रलेखों की वापसी करना, प्रलेखों का नवीनीकरण करना, प्रलेखों की ऋण अवधि कार्यक्रमों का पराक्रम यानी कि प्रोसेसिंग करना, प्रलेखों पर नियंत्रण करना, उपयोक्ताओं को सूचना संदेश देना, ऑफलाइन एवं ऑनलाइन प्रसंस्करण के लिए देय, आदेय, अभिलेखन युक्तियाँ डिवाइस करना, स्टॉक सूची का नियंत्रण करना, ग्रंथालय स्वचालन का परिचालन अनुभाग पर प्रभाव। परिचालन डेस्क में लेन देन विवरण जैसे कार्य होते हैं। परिचालन मॉड्यूल में दो प्रधान फाइलों की सहायता से कार्य होता है, जो उपयोक्ताओं एवं पुस्तकों का डेटाबेस होता है। परिचालन मॉड्यूल और ग्रंथालय ग्रंथालय प्रसूची को एकीकरण करने से प्रलेखों की स्थिति की जानकारी प्राप्त होती है। ग्रंथालय की परिचालन नियंत्रण प्रणाली को ग्रंथालय के अन्य कार्यों सहित एकीकृत करने की प्रवृत्ति से उपयोक्ताओं के समय की बचत होती है। परिचालन में आरएफआईडी, बारकोड जैसी तकनीकों का उपयोग पुस्तकों की चोरी को रोकता है। परिचालन डेस्क में लेन देन विवरण जैसे चार्जिंग, निर्गम, आदेय, वापसी, पुनःदेय, निर्गम, आरक्षित, आरक्षण, ओवरड्यू, अनुस्मारक और अन्य सांख्यिकीय आदि समय नष्ट करने वाले थकाऊ और त्रुटिपूर्ण कार्यों की संभावना से भरे होते हैं। परिचालन अनुभाग की गतिविधियों में स्वचालन से ग्रंथालय को लाभ होता है। बारकोड सुविधाओं से परिचालन की गतिविधियों की दक्षता, गति में अत्यधिक सुधार आता है। आजकल ग्रंथालय की परिचालन नियंत्रण प्रणाली को ग्रंथालय के अन्य कार्यों सहित एकीकृत करने की प्रवृत्ति, जैसे ऑनलाइन सार्वजनिक अभिगम प्रणाली, अंतर ग्रंथालय ऋण, इलेक्ट्रॉनिक मेल, अनुस्मारक, पुस्तक आरक्षण की स्थिति आदि से उपयोक्ताओं के समय की बचत होती है। आजकल परिचालन में रेडियो फ्रीक्वेंसी पहचान यानी कि आरएफआईडी को स्वचालन के लिए आरंभ किया गया है, जिसके परिणाम स्वरूप पुस्तकों की चोरी को भी रोका जा सकता है। पत्रिका नियंत्रण विभाग के मुख्य कार्य इस प्रकार हैं। पत्रिकाओं का शुल्क, ई पत्रिकाओं और डेटाबेस की सदस्यता, सदस्यता पत्रिका शुल्क का नवीनीकरण करना, ई पत्रिका और डेटाबेस की सदस्यता शुल्क का नवीनीकरण करना, गुम हुए अंकों का दावा करना, पत्रिकाओं का प्रतिस्थापन करना, विनिबंध यानी कि मोनोग्राफ, क्रमिक प्रकाशन, उनका प्रबंध करना एवं बीजक प्रस्तुतिकरण यानी कि बिल्स को प्रेजेंट करना। पत्रिका यानी कि सीरियल नियंत्रण अनुभाग का मुख्य कार्य है पत्रिकाओं पर नियंत्रण करना, जो कि एक जटिल प्रक्रिया है। इसमें बड़ी संख्या में प्रकाशनों व उनके खर्चों का रखरखाव किया जाता है। पत्रिका नियंत्रण विभाग के कुछ मुख्य कार्य इस प्रकार हैं। पत्रिकाओं का शुल्क यानी कि पत्रिकाओं को सब्सक्राइब करना, ई पत्रिकाओं और डेटाबेस की सदस्यता लेना, सदस्यता पत्रिका शुल्क का नवीनीकरण कराना, ई पत्रिका और डेटाबेस की सदस्यता शुल्क का नवीकरण कराना अतः गुम हुए अंकों के लिए दावा करना, पत्रिकाओं का प्रतिस्थापन करना, विनिबंध मोनोग्राफ क्रमिक प्रकाशन का प्रबंध करना एवं बीजक प्रस्तुतिकरण करना। इसके अतिरिक्त पत्रिका नियंत्रण विभाग में रसीदों, अनुस्मारकों, पत्रिका वापस ना मिलने वाले अंकों का दावा करना, अवधि परिवर्तन, शीर्षक, विषय आदि की समस्याओं का मानवीय रूप से क्रियान्वित करना पड़ता है, जिसके कारण सीरियल नियंत्रण के लिए स्वचालन की आवश्यकता पड़ती है। स्वचालन के आने से अधिकांश कार्य सरल एवं कुशलता से पूरे किए जा सकते हैं। ग्रंथालय स्वचालन का प्रतिवेदन अनुभाग पर प्रभाव। ग्रंथालय गतिविधियों से संबंधित विविध प्रतिवेदन और सांख्यिकी आंकड़ों का रखरखाव रखना होता है। सांख्यिकीय सूचना विश्लेषण के उपकरणों का रखरखाव करना, उपयोक्ताओं, प्रकाशकों, आपूर्तिकर्ताओं की सूची का रखरखाव, स्टॉक की जांच का प्रतिवेदन तैयार करना इत्यादि। प्रतिवेदन अनुभाग पर स्वचालन का प्रभाव। उपरोक्त प्रक्रियाओं के अतिरिक्त एकीकृत प्रबंधन प्रणाली यानी कि ILMS द्वारा इस प्रकार प्रबंधन किया जाना चाहिए जिससे उपयोक्ताओं को अत्यधिक लाभ हो, सुरक्षा के समुचित उपाय हों एवं समय पर ग्रंथालय सामग्री प्राप्त हो सके। एक ILMS प्रतिवेदन मॉड्यूल में निम्नलिखित कार्य किए जाते हैं। पहला, ग्रंथालय गतिविधियों से संबंधित विविध प्रतिवेदन और सांख्यिकी आंकड़े तैयार करना, सांख्यिकीय सूचना विश्लेषण के उपकरण इस्तेमाल करना, उपयोक्ताओं, प्रकाशकों और आपूर्तिकर्ताओं की सूची का रखरखाव करना एवं स्टॉक की जांच का प्रतिवेदन आदि तैयार करना सम्मिलित होते हैं। इसके अतिरिक्त प्रतिवेदन मॉड्यूल में ग्रंथालय कर्मचारियों और उपयोक्ताओं के लिए संदेश तैयार करना, ग्रंथालय प्रशासन के उद्देश्यों को ध्यान में रखकर खोए हुए ग्रंथों, जिल्दबंदी के लिए भेजे गए ग्रंथों आदि की सूचनाओं का प्रतिवेदन तैयार करना।
उपरोक्त सभी गतिविधियों के पश्चात आइए अब हम स्वचालित ग्रंथालय की मुख्य विशेषताओं के बारे में समझें। एक स्वचालित ग्रंथालय की मुख्य विशेषताएँ हैं उपयोक्ताओं को समय पर ग्रंथालय सामग्रियाँ प्रदान करना। दूसरा, दैनिक कार्यों को कम करना या उन्हें अधिक कुशलता से करना। तीसरा, सामग्री के अधिग्रहण, प्रबंधन, बजट प्रशासन और अभिलेखों के रखरखाव में सामग्री की बचत करना। सूचना पुनः प्राप्ति के समर्थन के नए संसाधनों के द्वारा उपयोक्ताओं को विश्व की सूचना से परिचित कराना। प्रसूची पत्रकों से ना खोज पाने वाले संसाधनों की खोज की नई रणनीतियों का प्रयोग करना। उपयोक्ताओं को ग्रंथालय की सामग्रियों व बाह्य सामग्रियों की खोज की सुविधाएँ प्रदान करना। अतः लास्ट अंतिम, उपयोक्ताओं को प्रेरित करके उन्हें समस्या समाधान और सूचना पुनः प्राप्ति के कौशल प्रदान करना। आइए अब स्वचालित ग्रंथालय की मुख्य विशेषताओं को समझें। एक ग्रंथालय को अपने दैनिक कार्यों को सुचालित करने के लिए अपने उपयोक्ताओं को सुचालित सेवाएँ प्रदान करनी चाहिए। जैसा कि उपरोक्त परिचालन प्रभाग में चर्चा की गई थी कि ग्रंथालयों को पुस्तकों और उपयोक्ताओं के विवरण को एक बार कोडिंग करके पुस्तकों को सरलता से दे आदे किया जा सकता है, यानी कि इशू रिटर्न किया जा सकता है। स्वचालन के द्वारा ही यह सेवाएँ दी जा सकती हैं। अतः एक स्वचालित ग्रंथालय की मुख्य विशेषताएँ होती हैं उपयोक्ताओं को समय पर ग्रंथालय सामग्रियाँ प्रदान करना। दूसरी, दैनिक कार्यों को कम करना या उन्हें अधिक कुशलता से करना। तीसरा, सामग्री के अधिग्रहण, क्रमिक पत्रिका प्रबंधन, बजट प्रशासन और अभिलेख के रखरखाव में समय की बचत करना। चौथा, सूचना पुनः प्राप्ति के समर्थन के नए संसाधनों के द्वारा उपयोक्ताओं को विश्व की सूचनाओं से परिचित कराना। पांचवा, उपयोक्ताओं को खोज की उन रणनीतियों की प्रयोग की अनुमति देना जिससे प्रसूची पत्रकों से भी अधिक खोजी जा सके। छठा, उपयोक्ताओं को ग्रंथालय की सामग्रियों व बाह्य सामग्रियों की खोज की सुविधाएँ प्रदान करना। सातवां, उपयोक्ताओं को प्रेरित करके उन्हें समस्या समाधान और सूचना पुनः प्राप्ति के कौशल प्रदान करवाना। इस वीडियो लेक्चर में हमने समझा ग्रंथालय स्वचालन के बारे में, ग्रंथालय स्वचालन के मुख्य कारण और उसके उद्देश्यों के बारे में, ग्रंथालय स्वचालन के अनुप्रयोग के क्षेत्र, उनके बारे में समझा तथा ग्रंथालय स्वचालन का ग्रंथालय के विभिन्न विभिन्न प्रभागों पर प्रयोग जैसे कि अधिग्रहण, प्रसूचीकरण, ओपेक, वेब ओपेक, परिचालन, पत्रिका नियंत्रण एवं प्रतिवेदन प्रभाग पर ग्रंथालय स्वचालन के प्रभाव को समझा। स्वचालित ग्रंथालय की मुख्य विशेषताओं के बारे में चर्चा की। धन्यवाद।